दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwal ने kanhaiya kumar को लेकर बड़ा बयान दिया है। इसी बहाने उन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi पर भी बड़ा हमला बोला है। गुरुवार सुबह एक ट्वीट में केजरीवाल ने कहा कि कन्हैया ने देशद्रोह किया या नहीं, इसकी जांच चल रही है। साथ ही केजरीवाल ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi दिल्ली सरकार के काम रोक रहे हैं, क्या ये देशद्रोह नहीं है? arvind kejriwal ने ट्वीट किया, मुझे नहीं पता कन्हैया ने देशद्रोह किया है या नहीं, उसकी जांच कानून विभाग कर रहा है। उधर मोदी जी ने दिल्ली के बच्चों के स्कूल रोके, अस्पताल रोके, सीसीटीवी कैमरे रोके, मोहल्ला क्लिनिक रोके, दिल्ली को ठप करने की पूरी कोशिश की, ये देशद्रोह है या नहीं? गौरतलब है कि आम आदमी पार्टी लगातार आरोप लगाती रही है कि केंद्र की narendra modi सरकार उनके काम में रोड़ा अटका रही है। इससे पहले भी कई मौकों पर दिल्ली सरकार और केंद्र के बीच टकराव देखने को मिला है। इस बीच अब arvind kejriwal ने प्रधानमंत्री narendra modi पर निशाना साधा है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले ही जेएनयू में लगे कथित देशद्रोही नारों के मामले में चार्जशीट दायर की गई थी। इस पर दिल्ली के कानून मंत्री kaushal gehlot ने राज्य सरकार के कानून सचिव को नोटिस जारी किया है। दिल्ली सरकार का आरोप है कि delhi police ने नियमों के खिलाफ जाते इस मामले की फाइल सीधे कानून सचिव को भेजी है। सरकार का कहना है कि पहले ये फाइल गृह विभाग को भेजी जानी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि फाइल को कानून मंत्री को भी नहीं दिखाया गया। गौरतलब है कि जेएनयू मामले में कुछ दिन पहले चार्जशीट दायर की गई, जिस पर delhi police को कोर्ट से भी फटकार पड़ी थी। patiyala hause कोर्ट ने पुलिस को फटकार लगाते हुए कहा था कि आपने राज्य सरकार की इज्जत के बिना ये चार्जशीट दायर क्यों की। अदालत ने ये भी आदेश दिया था कि जब तक दिल्ली सरकार इसकी इजाजत नहीं देते हैं तब तक वह इस मामले का संज्ञान नहीं लेंगी। delhi police ने अपने चार्जशीट में फरवरी 2016 में जेएनयू के एक कार्यक्रम के दौरान कथित तौर पर देश विरोधी नारेबाजी करने के आरोप में delhi police ने जेएनयू के पूर्व छात्र संघ के अध्यक्ष kanhaiya kumar, छात्र नेता उमर खालिद और अनिर्बान भट्टाचार्य को मुख्य आरोपी बनाया है। हालांकि पुलिस ने यह दावा नहीं किया कि kanhaiya kumar ने देशद्रोही नारे लगाए थे।